Hello students, welcome to the channel. आज मैं आप लोगों को इंग्लिश का Lesson 7 What Follies The Lost Silk Hat का आगे का पार्ट पढ़ाने वाली हूँ। इसके पहले के पार्ट की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर डली हुई है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डला हुआ है, तो पहले उसे देख लें। लास्ट पार्ट में हमने पढ़ा था कि जो, अ, कॉलर है, जो मेन कैरेक्टर है हमारी स्टोरी, हमारे प्ले का, वो जो है पहले, अ, एक लेबर से हेल्प माँगता है कि वो जाकर उसकी कैप ला दे। फिर हमने पढ़ा कि वो किससे हेल्प माँगता है, क्लर्क से हेल्प माँगता है कि वो उसकी कैप ला दे, लेकिन दोनों के ही दोनों उससे मना कर कर वहाँ से भाग जाते हैं। फिर कौन आते हैं, पोएट आते हैं हमारे, जिनने ये प्ले लिखा है, वो आते हैं तो उनसे कॉलर कहते हैं excuse me sir, excuse my stopping you, कि सर मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं आपको रोक रहा हूँ, but I should be immensely obliged to you if you would do me a very great favour. मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार रहूँगा अगर आप मेरे लिए एक बहुत बड़ा फेवर करें तो। I have unfortunately left my hat behind while calling at this house. मैंने अपनी हैट जो है वो गलती से इस घर में, घर में छोड़ दी है जब मैं इस घर में फ़ोन करने गया था। It is half under the long sofa at the far end. वो सोफे के नीचे रखी हुई है जो सबसे कोने में रखा हुआ है। If you could possibly be so kind as to pretend you have come to tune the piano and fetch my hat for me, I should be enormously grateful to you. तो और अगर आप पॉसिबली अंदर जाकर ये प्रिटेंड करेंगे कि आप पियानो को ठीक करने आए हैं और वहाँ जाकर मेरी कैप ले आएँगे, फेच मतलब लेना, ले आएँगे, तो मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार रहूँगा। ऐसे ऐसे जो कॉलर उनसे रिक्वेस्ट करता है। Poet, but why can't you get it yourself. Poet जो है फिर उनसे पूछते हैं कि तुम उसे खुद जाकर क्यों नहीं ले सकते। कॉलर, आई कैन not. जो कॉलर है वो बताते हैं कि मैं नहीं कर सकता। Poet, if you would tell me to the me the reason perhaps I could help you. Poet बोलते हैं कि अगर तुम मुझे रीजन बता दो तो शायद मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। Collar, I can not, I can never enter the house again. Collar जो है वो बोलते हैं कि नहीं, मैं नहीं कर सकता और ना मैं आज के बाद इस घर के अंदर कदम रख सकता हूँ। Poet, if you have committed a murder by all means tell me, I am not sufficiently interested in ethics to wish to have you hanged for it. Poet फिर कहते हैं कि तुम उस घर में नहीं जाना चाहते, मतलब क्या तुमने अगर कोई मर्डर वर्डर किया है तो तुम मुझे बता सकते हो, मुझ पे भरोसा कर सकते हो, मैं तुम्हें, अ, फांसी पर चढ़वाने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा और तुम्हारी बात को समझूँगा। कॉलर, तो जो कॉलर है वो रिप्लाई करते हैं कि do I look like a murderer, कि क्या मैं आपको मर्डरर की तरह दिखता हूँ, मैं खूनी की तरह दिखता हूँ। Poet, no of course not. जो पोएट है वो कहते हैं कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं। I am saying that you can safely trust me, कि वो बोलते हैं कि नहीं बिल्कुल भी नहीं, मैं सिर्फ वो ये कह रहा हूँ कि तुम मुझ पे सेफली ट्रस्ट कर सकते हो।
For not only does the statute book and its penalties rather tend to bore me, and murder itself hath always a certain fascination for me. वो कहते हैं कि उन्हें जो दंड के रूल्स होते हैं, जो पनिशमेंट रूल्स होते हैं, अगर कोई कुछ गलत करता है, किसी का मर्डर करता है, वो मुझे हमेशा से परेशान करते हैं, मुझे कभी पसंद नहीं आए और मुझे मर्डर में, मर्डर के बारे में पढ़ना सुनना सब में काफ़ी इंटरेस्ट है। I write delicate and factitious lyrics, yet strange as it may appear, I read every murder trial and my sympathies are always with the prisoners. और वो जो है वो काफ़ी सैड सॉन्ग्स लिखते हैं और उनने हर, अ, मर्डर जो, अ, कोर्ट केस होता है, हर मर्डर का, अ, स्टोरी जो होती है वो सुनी हुई है और उनकी सिंपैथी मतलब उनका जो दया भाव है वो हमेशा प्र-, कैदी की तरफ रहा है, प्रिजनर की तरफ रहा है। मतलब वो ये कहना चाहते हैं कि अगर उन्होंने कुछ, अ, कॉलर ने कुछ गलत भी किया है तो वो उन्हें बता सकते हैं, वो उन्हें सपोर्ट करेंगे। Collar, but I tell you I am not a murderer. फिर कॉलर कहते हैं कि लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने कोई भी मर्डर नहीं किया है। Poet, then what you have done? तो पोएट पूछते हैं फिर तुमने क्या किया है? Collar, I have quarrelled with the lady in that house and have sworn to join the Boatswains and die in Africa. Collar बताते हैं कि उन्होंने जो अंदर लेडी है उससे झगड़ा किया है और, अ, कसम खाई है कि वो बोसेन्स एक ग्रुप था जिसको ज्वाइन करेंगे जो कि अफ्रीका में था और वहाँ जाएँगे और वहीं पर मरेंगे, मतलब वहाँ अपनी आखिरी सांस तक रहेंगे। Poet, but this is beautiful. Poet जो कहते हैं बोलते हैं ये तो बहुत अच्छा है। Collar, unfortunately I forgot my hat. Collar कहते हैं लेकिन गलती से दुर्भाग्यवश मैं अपनी कैप अंदर ही भूल आया हूँ। Poet, you go to die for a hopeless love and in a far country, it was the wont of the troubadours. वो कहते हैं कि तुम उतने दूर के देश में जाकर वहाँ पर जाकर मरना चाहते हो, ये तो ये जो है ये उन लोगों की आदतें हैं जो दूसरे लोगों को परेशान करते हैं। ट्रेबेडर्स मतलब होता है दूसरे लोगों को परेशान करने वाला और वोंट मतलब होता है आदत। तो ये उनकी आदतें हैं जो दूसरे लोगों को परेशान करते हैं, वो दूर के देश में जाकर सबसे भाग कर वहाँ पर जाकर रहते हैं। Collar, but will you get my hat for me? तो जो कॉलर है वो पूछते हैं लेकिन क्या तो आप मेरे लिए मेरी हैट लाओगे कि नहीं? Poet, that I will gladly do for you, but we must find an adequate reason for entering the house. तो पोएट कहते हैं मैं बिल्कुल लाऊँगा, मैं बहुत, मैं खुशी-खुशी आपके लिए आपकी कैट लाऊं, कैप लाऊँगा, हैट लाऊँगा, लेकिन हमें कोई एक परफेक्ट रीज़न चाहिए उस घर के अंदर जाने के लिए। Collar, you pretend to tune the piano. आप बोलिए कि आप पियानो ठीक करने आए हैं। Poet, that unfortunately is impossible. वो कहते हैं कि दुर्भाग्यता से ये बिल्कुल भी इम्पो-, बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है। The sound of the piano being unskillful handed is to me what the continual drop of cold water on the same part of the head is said to be in countries where the that interesting torture is practiced. वो कहते हैं कि ये मेरे लिए बिल्कुल इम्पॉसिबल है क्योंकि अगर वो पियानो को ठीक करने जाएँगे तो वो उसे बजाकर चेक करेंगे और फिर उससे एक अजीब सी आवाज़ आएगी क्योंकि वो प्रोफेशनल प्लेयर नहीं है, तो उससे जो है परफेक्ट वॉइस नहीं आएगी पियानो की। और वो आवाज़ उनके लिए वैसी ही है जैसे कुछ कंट्रीज़ में ठंडे पानी को किसी के सर में डालकर सज़ा दी जाती है, टॉर्चर किया जाता है, उसी तरह से है। तो वो ये चीज़ वो पियानो के नाम से नहीं जा सकते। Collar, but what are we to do, तो फिर हम क्या करेंगे? There is a house where kind friends of mine have given me the security and comfort that are a poet's necessity. वो बताते हैं कि उनका एक घर है जहाँ पर उनके दोस्तों ने उनके लिए एक ऐसा कंफर्ट जोन बनाया है जहाँ पर वो कुछ अच्छा लिख सकते हैं। पोएट हैं वो, तो वो पोएट के लिए जो ज़रूरी होता है, जैसा माहौल ज़रूरी होता है वैसा ही माहौल क्रिएट किया है। But there was a governess there and a piano, लेकिन वहाँ पर एक गवर्नेस थी, मतलब वहाँ एक लेडी रहती थी और उनके पास एक पियानो था। It is years and years since I was able even to see the faces of those friends without the inward shudder. वो कहते हैं कि बहुत साल हो गए जब उन्होंने अपने दोस्तों के चेहरे देखे थे बिना घबराहट के। Collar, well we will have to think of something else. Collar कहते हैं लेकिन हमें कुछ और सोचना पड़ेगा, हम वहाँ जाके सोचने का आइडिया नहीं लगा सकते। अब आगे का चैप्टर हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। Thank you.